आज हम बनाने वाले हैं दही आलू चाट। आलू से बने रगड़ा चाट या टमाटर चाट आप बहुत खाए होंगे, लेकिन आज हम एकदम नए तरीके से दही आलू चाट बनाने वाले हैं। ये बहुत ही हल्का फुल्का स्वादिष्ट नाश्ता है और बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। आप इस तरह से दही आलू के चाट सुबह शाम के नाश्ते में कभी भी बना सकते हैं। नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो चाट को बनाने के लिए सबसे पहले हम दही को फेंटेंगे। यहाँ पर एक बाउल में हमने 2 कप ताज़ा दही लिया है। एकदम ताज़े दही हैं, खट्टे बिल्कुल नहीं हैं। दही में हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच काला नमक और 2 छोटी चम्मच चीनी को डालेंगे। अब चीनी नमक मिलाकर दही को हम अच्छे से फेंट लेते हैं, जिससे दही में थक के न रहे, दही एकदम चिकना हो जाए। ध्यान रखें, इस नाश्ते को बनाने के लिए दही एकदम ताज़ा लें, खट्टी दही का इस्तेमाल न करें। दही को हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब इसे ढककर साइड में रखेंगे। चाट के लिए दही तैयार है। यहाँ पर हमने 5 उबले आलू लिए हैं, इसका छिलका साफ कर दिया है। अब आलू को हम एक बड़े बर्तन में डालकर मैश करेंगे, जिससे आलू में ढोके न रहें। आप चाहें तो आलू को कद्दूकस करके ले सकते हैं या फिर हाथ या कटोरी से मैश कर सकते हैं, लेकिन आलू में ढोके न रहें। आलू को हमने अच्छे तरीके से मैश कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच अरारोट। आप चाहें तो इसकी जगह कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं। इसके बाद एक बड़े चम्मच चावल का आटा डालेंगे। चावल का आटा डालने से बहुत क्रिस्पी बनेंगे। आधा चम्मच नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। एक छोटी चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। अब सारे चीज़ों को हम आलू में अच्छे से मिला लेते हैं। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप इसमें कुटी हुई लाल मिर्च या फिर हरी मिर्च डाल सकते हैं। सारे चीज़ों को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब आलू का हम गोली बनाएंगे। पहले हाथ में हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे, जिससे आलू हाथ में लगे ना। अब थोड़ा-थोड़ा आलू हाथ में लेकर इसका गोली बनाएंगे। इसी तरह से छोटी-छोटी सारी गोलियां हम बना लेते हैं। आलू गोली आप अपने हिसाब से छोटे बड़े साइज की बना सकते हैं या फिर आप इसे चाहें चपटे आकार में बना सकते हैं, लेकिन हम इसी तरह से पूरे आलू गोली बनाएंगे। एक एक करके पूरे गोली हमने बना लिया है। अब इसको हम तेल में फ्राई करेंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ। आलू गोली फ्राई करने के लिए तेल हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। अब सारे गोली को हम तेल में डालेंगे। तेल अच्छी तरह से गर्म है और गैस को हमने तेज रखा है। इसे हम तेज आंच पर फ्राई करेंगे।
अभी इसको हम तुरंत नहीं चलाएंगे, जब ये थोड़ा टाइट हो जाएंगे तब इसे चलाते हुए फ्राई करेंगे। गोली हल्के टाइट हो गए हैं, अब इसे हम चलाते हुए फ्राई करेंगे, लेकिन गैस को हम धीमा नहीं करेंगे, इसे तेज आंच पर तलेंगे, क्योंकि धीमी आंच पर तलने से क्रिस्पी नहीं बनेंगे, इसलिए इसको हम तेज आंच पर फ्राई करेंगे। ध्यान रहे, अगर आप इस तरह से aloo chaat बना रहे हैं तो आलू में कॉर्नफ्लोर या फिर Arrarot ज़रूर मिलाएं। इससे आलू तेल में तलते समय फटेंगे नहीं। और तलते समय पहले तेल को अच्छे से गर्म कर लें, इसके बाद गोली को तेल में डालकर तेज़ आंच पर तल लें। आप देख सकते हैं फ्राई करने के बाद कितना बढ़िया लग रहा है। ये अच्छी तरह फ्राई हो गए हैं। अब इसे हम तेल से निकाल लेते हैं। पूरे गोली को हमने तल लिया है। अब गैस को हम बंद कर देते हैं। अब दही आलू चाट हम प्लेट में सर्व करेंगे। पहले प्लेट में हम आलू गोली रखेंगे। 10 से 12 गोली हम प्लेट में रख देते हैं। अब इसके ऊपर से हम फेंटी हुई दही डालेंगे। इसके बाद हम इमली की चटनी डालेंगे। इमली की चटनी इस तरह के चाट में बहुत बढ़िया लगते हैं। इस चटनी से चाट में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। इसके बाद अब हरी चटनी डालेंगे। चटनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर से काला नमक डालेंगे, थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। इसके बाद थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और थोड़ा सा बेसन का सेव डालेंगे। दही आलू चाट तैयार है। आप देख सकते हैं चाट हमारा कितना बढ़िया लग रहा है। दही आलू चाट हमारा बहुत टेस्टी बना है। अगर घर पर अचानक मेहमान आ जाएं तो आप इस तरह से चाट बनाकर खिला सकते हैं, क्योंकि इसे बनाने में बहुत कम समय लगता है। आलू तो हर सीजन में हमेशा घर में रहता है। आप इस तरह से दही आलू के चाट सुबह शाम के नाश्ते में कभी भी बना सकते हैं। अगर आप इस तरह से चाट बनाएंगे तो बार-बार बनाने का मन करेगा। ये आलू गोली जो हमने फ्राई किया है ये ऊपर से बहुत क्रिस्पी है। अब एक गोली हम तोड़कर दिखाते हैं। आप देख सकते हैं ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से मुलायम बने हैं। आप चाहें इसको ऐसे ही चटनी के साथ खा सकते हैं। इसको आप हरी चटनी या टोमेटो केचप के साथ खाएं, बहुत अच्छे लगते हैं। आलू से बने चाट आप बहुत खाए होंगे, लेकिन ये वाला दही आलू चाट आप घर पर ज़रूर बनाकर खाएं। ये वाला चाट आपको बहुत पसंद आएगा।